नमस्कार दोस्तों, मैं इसका सिंह अपने और आपके YouTube channel APPSRAJA में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की इस वीडियो में investro app में पैन और बैंक अकाउंट Verification जल्दी से कैसे करें उसके बारे में बात करने वाला हूं। जी हां दोस्तों, investro app में पैन और बैंक अकाउंट Verification करने में ज़्यादा समय लगता है और आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप जल्दी से जल्दी कैसे Verification कर पाएंगे, उसका प्रोसेस क्या है, full information आपको इस वीडियो में live demo के साथ step by step करके बताने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों तक SHARE कीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर ले, क्योंकि मैं लेकर आता हूं ऐप्स की नई नई जानकारी बिल्कुल फ्रेश एवं ताजा, इसलिए मेरे चैनल का नाम है APPSRAJA। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले investro app को ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद यहाँ पर हम लोग Verification करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपको सबसे ऊपर में राइट साइड कॉर्नर पे वैलेट का ऑप्शन है, उस पर जाके क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो नीचे देखिए लिखा है verify to withdraw, verify to withdraw पे जाके आपको क्लिक करना है। तो चलिए हम लोग यहाँ से क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका जो mobile नंबर है ग्रीन कलर से लिखा रहा है वेरीफाई और ईमेल आईडी वेरीफाई लिखा रहा है, लेकिन पैन कार्ड और बैंक, बैंक अकाउंट जो है वो वेरीफाई वेरीफाई लिखा आ रहा है, यानी कि नेक्स्ट जो है बोल्ड से लिखा हुआ, यानी ब्लैक कलर से वेरीफाई, यानी कि सबसे पहले आपको पैन कार्ड आपको वेरीफाई करना होगा, उसके बाद आप बैंक अकाउंट वेरीफाई कर पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ से हम लोग पैन कार्ड पे चलेंगे, तो पैन कार्ड के ऑप्शन पे जाके आपको वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों क्लिक करेंगे तो आपको name, name as on PAN card, PAN card में आपका जैसे नाम है आपको यहाँ पर अपना नाम, पैन कार्ड टेन डिजिट का, डेट ऑफ बर्थ आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे एक अपलोड पैन कार्ड का ऑप्शन है, उस पर जाके आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर तीनों चीज़ आपको देखना है। फिर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसको आपको ध्यान रखना है। One working day to get PAN verification, यानी ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर आपका जो पैन है वो वेरीफाई हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ से हम अपना नाम, उसके बाद पैन नंबर और उसके बाद डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ से एक एक चीज़ करके चूज़ करते जाना है और ओके कर देना है। उसके बाद दोस्तों तीनों चीज़ नेम, पैन कार्ड और डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद यहाँ पर देखिए अपलोड पैन कार्ड का ऑप्शन है, यानी कि आपको पैन कार्ड है वो अपलोड करना है। तो यहाँ पर जैसे ही लिखेंगे तो नीचे देखिए लिखा आ रहा है अपलोड फ्रॉम गैलरी या अपलोड ए डॉक्यूमेंट्स। तो डॉक्यूमेंट्स में आप अपलोड करेंगे या गैलरी से। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने एक फ़ोटो क्लिक करके रखा था, तो इसको आपको साइजिंग अच्छा करना है। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि आपको जो फ़ोटो होगा वो क्लियर होगा, उसमें आपका नाम जो होगा, पैन कार्ड नंबर होगा, वो डेट ऑफ बर्थ होगा, वो आपको क्लियर दिखना चाहिए फ़ोटो में। और उसको फिर आप थोड़ा सा जूम कर लीजिए, सेलेक्ट कर लीजिए, क्रॉप कर लीजिए अपने स्टाइल से और उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर इसको सबमिट कर देना है। दोस्तों जैसे ही यहाँ पर देखिए मैंने कर दिया और नीचे लिखा रहा है वेरीफाई पैन कार्ड। अभी आप एडिट भी कर सकते हैं, एडिट का ऑप्शन आ रहा है, यदि गलत हुआ है तो, तो दोबारा आप एडिट पर क्लिक करके कर सकते हैं। यहाँ पर हम वेरीफाई पैन कार्ड पे क्लिक करेंगे। दोस्तों जैसे ही मैंने वेरीफाई पैन कार्ड पे क्लिक किया हूँ तो यह देखिए यहाँ पर थोड़ा सा रोल आउट ले रहा है, तो थोड़ा वेट कर लेंगे और वेट करने के बाद आपको ऑप्शन जो है दिखने लगेगा। देखिए यहाँ पर क्या आ गया है, processing PAN detail in review. अब क्या दिखा रहा है, इन रिव्यू, रिव्यू में चला गया है। अब ये प्रोसेस हो रहा है, तो इसको आपको 24 आवर के लिए छोड़ देना है और 24 आवर्स के बाद आप चेक करेंगे आपने सही सही आपने फ़ोटो खींचा, उसमें नाम, number, date of birth, PAN का नंबर सही है तो आपका जो है 100% वेरीफाई हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। कंडीशन को आपको ध्यान देना है। तो दोस्तों हम लोग एक दिन वेट करेंगे, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट दिन पे चलेंगे और उसके बाद देखेंगे। तो दोस्तों यहाँ से मैंने एक दिन वेट कर लिया हूँ और वेट करने के बाद अब दूसरा दिन मैं इसे ओपन किया हूँ। तो दोस्तों जैसे ही फिर दूसरा दिन मैंने 24 आवर्स के बाद ओपन किया हूँ और यहाँ से मैं फिर से जाके वैलेट पर क्लिक करूँगा और क्लिक करने के बाद चेक करूँगा कि मेरा पैन जो है वेरीफाई हुआ है कि नहीं। तो दोस्तों मैंने वहाँ पर क्लिक कर दिया, फिर वेरीफाई टू विड्रॉ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं कि मेरा जो पैन कार्ड भी है वो वेरीफाई हो चुका है। यहाँ पर पैन कार्ड वेरीफाई लिखा आ रहा है, your PAN card has been successfully verify. तो इस तरह से पैन कार्ड इजी तरीके से वेरीफाई होता है। आपको सिर्फ और सिर्फ कंडीशन ध्यान देना है, फोटो अच्छी देनी है जिसमें आपका सब कुछ क्लियर दिखना चाहिए, खास करके नाम, पैन नंबर और डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद दोस्तों यहाँ से फिर अब हम लोग चलेंगे वैलेट पर। उसके बाद हम लोग अब करेंगे बैंक अकाउंट को अपडेट, सॉरी वेरीफाई करेंगे। तो वेरीफाई टू विड्रॉ पर फिर से क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है आपका जो है फ़ोन नंबर, ईमेल और पैन कार्ड वेरीफाई हो गया। तो अब देखिए जो बैंक अकाउंट है वो भी ब्लैक कलर में वेरीफाई लिखा आ रहा है, यानी कि वो ऑप्शन अब ख़त्म हो चुका है। जैसे ही अगला ग्रीन होता है तो दूसरा जो है ब्लैक हो जाता है। तो अब हम लोग बैंक अकाउंट वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ I F C code, bank number, branch name, state, bank account number, retype account number, upload bank proof, ये चार चीज़ें आपको देखने को मिलेंगे। आपको सिर्फ I F C code डालेंगे तो सारा डिटेल यहाँ से आ जाएगा, खुद ब खुद ही ये डिटेल सब फिलअप हो जाता है। तो दोस्तों तो चलिए मैं यहाँ पर एक S B I F C code लेता हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पर मैंने एक आईएफएससी कोड डाला हूँ, लेकिन ये गलत हो गया है, लेकिन फिर भी ये आंध्रा का है और ये सारा कुछ डिटेल ले गया है। तो इसे मैं रेक्टिफाई कर लेता हूँ। यहाँ से दोस्तों रेक्टिफाई करूँगा। अब ओरिजिनल वाला मैं लिखूँगा यहाँ पर। तो दोस्तों जैसे ही लिखा तो देखिए यहाँ पर सारा कुछ डिटेल आ गया है, खुद ब खुद बैंक नेम, ब्रांच नेम और स्टेट आ चुका है। दोबारा से आपको बैंक अकाउंट नंबर और रीटैप अकाउंट नंबर पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद उसको सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद अपलोड बैंक प्रूफ पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात ध्यान देना है, फिर से मैं बता रहा हूँ कि यहाँ पासबुक, चेकबुक और बैंक स्टेटमेंट ये मान्य होगा। ये तीन चीज़ें यदि आप रखते हैं तो मान्य होगा। और दूसरा मैं दोस्तों यहाँ पर IFSC code account number must be so clear, यानी कि आपका आईएफएससी कोड, आपका नाम और उसके बाद ब्रांच का जो आपका अकाउंट नंबर है वो क्लियर दिखना चाहिए। यहाँ पर मैंने ये फ़ोटो लिया हूँ, साइड से कुछ नहीं दिख रहा है, लेकिन जो मेरा डिटेल था वो क्लियर दिख रहा था, इसलिए मैं इसी को अपलोड किया हूँ। तो दोस्तों यहाँ से फिर से मैं वेरीफाई कर दूंगा। यदि गलती हो जाता है बैंक प्रूफ में तो यहाँ एडिट करके दोबारा से आप इसे कर सकते हैं। तो यहाँ से दोस्तों मैं वेरीफाई करूँगा सिंपली, तो वेरीफाई पे क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से आपको 24 आवर्स वेट करना है और अगले दिन आपका सारा कुछ ठीक रहा तो आपको जो Verification है वो मिल जाएगा और आप पैसे investro app से विड्रॉ कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ देख सकते हैं कि मेरा भी इन रिव्यू में चला गया है। Processing bank detail, bank detail का यहाँ पर प्रोसेसिंग हो रहा है और ये अभी रिव्यू में बता रहा है। तो दोस्तों 24 आवर्स हम लोग वेट करेंगे।
तो 24 आवर्स के बाद फिर से हम लोग चेक करेंगे कि मेरा जो है बैंक अकाउंट Verification हुआ है कि नहीं। तो सिंपली आपको क्या करना है, आपको अपने वैलेट में जाना है। वैलेट पे आपको देखेंगे तो यहाँ पर नीचे देखिए जो जहाँ पर हम लोग को वेरीफाई करना था वहाँ पर लिखा आ रहा है विड्रॉ अप टू 545 रुपया आप विड्रॉ कर सकते हैं। तो दोस्तों हम लोग विड्रॉ अप टू पर क्लिक करेंगे और इसी से पता चलता है कि अब हम एलिजिबल हो गए हैं हम पैसा उठाने के लिए। यहाँ पर आपको दिख रहा है ऊपर में आपका जो है बैंक जो है उसका जो डिटेल है वो आपको दिखेगा, यानी कि इसी बैंक में आपका पैसा जाएगा। और यहाँ पर है मिनिमम आप पचास रुपया से लेकर एक करोड़ तक का पैसा आप विड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए डायरेक्ट लिखा हुआ है पचास रुपया से लेकर एक करोड़ तक, वन करोड़ रुपीस तक आप पर डे निकाल सकते हैं यहाँ से।
और दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स दिया है तो उसको भी हम लोग चेक कर लेते हैं। यहाँ पर लिखा है amount will be credited to your bank account within next five business day, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा जो लगेगा टाइम लगेगा वो पाँच दिन लग सकता है वो बिजनेस डे। यहाँ पर दोस्तों बहुत सारा कंफ्यूजन होता है कि बिजनेस डे क्या होता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बता देना चाहूँगा कि जो बिजनेस डे होता है, बिजनेस डे यहाँ देखिए लिखा आ रहा है कि amount will be credited to your bank within next five business day. यदि आप सैटरडे को पैसा निकाल रहे हैं तो आपका बिजनेस डे इसमें सैटरडे चला गया, संडे संडे इसमें बीच में संडे आ गया, किसी तरह का गैजेटेड हॉलीडे है तो वो भी चला गया, यानी कि आपका एक दो दिन चला गया। उसके बाद का जो दिन आएगा, जैसे सोमवार को ओपन होता है तो सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, ये पाँच दिन जो है आपको काउंटिंग में आएगा। इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा। तो इस तरह से आपका पैसा आता है। यदि एक दो दिन इधर उधर हो जाता है तो आप टेंशन ना लें। और दोस्तों दूसरा नोट है not including weekend and bank holiday. यहाँ पर बता दिया गया है कि जो वीकेंड होगा यानी कि सैटरडे संडे जो होता है और उसके बाद बैंक हॉलीडे होता है, वो आप इसमें इंक्लूड नहीं कर सकते हैं। अमाउंट तीसरा है दोस्तों, amount will be deposited by D S P S tech platform private limited. ये D S P S tech platform private limited company है, उसके थ्रू ये पैसा डिपॉजिट होगा। और यहाँ पर आपको अकाउंट लिखा आ रहा है। तो इस तरह से देख सकते हैं कि मैंने अपना अकाउंट Verification बहुत ही आसानी से, मतलब 24 आवर्स और 24 आवर्स मानी विद इन 2 डेज़ के अंदर मैंने Verification कर लिया। और अब मैं चाहूँगा तो यहाँ से जो मेरा अकाउंट में पाँच सौ पैंतालीस रुपया है मैं उसे विड्रॉ कर सकता हूँ। तो चलिए मैं विड्रॉ करके भी आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर सिंपली आपको हम सौ रुपये यहाँ पे करेंगे और यहाँ पर देखिए विड्रॉ का ऑप्शन आ चुका है। विड्रॉ पर नीचे देखिए विड्रॉ का ऑप्शन है, उस पर जाके आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों विड्रॉ पर क्लिक किए तो यहाँ पर लिखा आ रहा है विड्रॉ अमाउंट हंड्रेड ट्रांसफ़र टू आपका जो बैंक अकाउंट है उसमें आपका ये बैंक अकाउंट का लास्ट फोर डिजिट आपको दिखेगा। तो आपके इस अकाउंट में डालना है। तो यहाँ पर कंफर्म और कैंसिल का ऑप्शन आता है, तो उसको आपको कंफर्म कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही मैंने कंफर्म किया तो यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन में आ गया है successful amount will be credited to your bank account. फिर हम लोग यहाँ से वैलेट में जाएंगे और वैलेट में जाने के बाद दोस्तों यहाँ से हम चेक करेंगे।
तो देखिए जब मेरा जो फोर फोर फाइव यानी चार सौ पैंतालीस रुपये यहाँ पर बचा है और मैंने यहाँ से एक हज़ार रुपये विड्रा कर लिया हूँ। तो दोस्तों इस तरह से आप इजी तरीके से अपना, देखिए मैसेज भी आ गया S B I dear customer, मेरा बैंक का मैसेज भी आ गया कि सौ रुपया जो है क्रेडिटेड हो चुका है। तो बहुत ही फास्ट तरीके से होता है। तो आप इजी तरीके से आसानी से कुछ कुछ कंडीशन है उसे आप ध्यान देंगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा अकाउंट Verification करने में। तो दोस्तों I hope so कि सारी बातें समझ में आ गई होगी। फिर भी आपको किसी तरह का दिक्कत और समस्या आता है तो आप कमेंट्स में ज़रूर पूछ सकते हैं, मैं आपकी पूरी मदद करने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों ऐसे ही यूजफुल information और फ़ायदेमंद वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल APPSRAJA को SUBSCRIBE करें, साथ ही साथ बेल आइकन पे क्लिक कर दें और ऑल पे सेलेक्ट कर लें ताकि जो भी वीडियो मैं डालूं वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। खुश रहें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।